इस वीडियो में हम लोग ये देखने जा रहे हैं कि DAY TRADING में किस तरह से स्टॉक को सेलेक्ट करना है। आप DAY TRADING करते हो, पोजिशनल TRADING करते हो, SWING TRADING करते हो या स्कैल्पिंग करते हो, जो सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप होता है वो होता है एक सही स्टॉक का सिलेक्शन। अगर आपने एक सही स्टॉक को सेलेक्ट कर लिया है और आपके पास एक अच्छी स्ट्रेटजी है तो मार्केट से आपको पैसा बनाने से कोई रोक नहीं सकता। इसमें हमारे पास टोटल चार स्टेप्स हैं और हर एक स्टेप के लिए हमारे पास स्क्रीनर अवेलेबल है। एक एक करके हम लोग सारे स्टेप्स देखेंगे और उसके पीछे का logic. Step number one, gap up and gap down. तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए गैप अप क्या होता है और गैप डाउन क्या होता है। डेफिनेशन यहाँ पे लिखा हुआ है, आप पढ़ सकते हैं, जितनी बार पढ़ना चाहें पढ़ लीजिए। मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊंगा। जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तब रात के आठ बजे हैं। मान लीजिए किसी स्टॉक का प्राइस अभी सौ रुपये है और कल के दिन जब नाइन फिफ्टीन में मार्केट जो खुल रहा है वो हंड्रेड प्लस समथिंग है। अब मुझे ये नहीं पता वो कितना पॉजिटिव है, हो सकता है जीरो पॉइंट जीरो वन हो या एक रुपये हो या दो रुपये हो, बस वो हंड्रेड प्लस है। तो इसे हम लोग कहते हैं gap up stock. Gap down का एग्जाम्पल, मान लीजिए किसी स्टॉक का प्राइस थाउजेंड रुपीज है और कल के दिन ये जो ओपन हो रहा है नाइन फिफ्टीन में, तो इसकी जो प्राइस है वो एक हजार से कम है। जैसा कि मैंने कहा, मुझे ये नहीं पता कितना कम है, हो सकता है जीरो पॉइंट जीरो वन हो, हो सकता है एक रुपये हो, हो सकता है दो रुपये हो, हो सकता है दस रुपये हो, हो सकता है बीस रुपये हो, बस वो एक हजार नहीं होना चाहिए। तो इसे कहते हैं गैप डाउन स्टॉक। अब सबसे बड़ा सवाल ये आता है, क्या हमें सारे स्टॉक सेलेक्ट करने हैं जितने गैप अप और गैप डाउन ओपन हो रहे हैं? नहीं, हमें सारे स्टॉक सेलेक्ट नहीं करने हैं। हमें सिर्फ और सिर्फ वही स्टॉक सेलेक्ट करने हैं जिनका परसेंटेज चेंज, एक बार मैं फिर से कहना चाहूंगा, जिनका परसेंटेज चेंज एक परसेंट से ज्यादा है। अगर परसेंटेज चेंज एक परसेंट से कम है तो वैसे स्टॉक को हम लोग सेलेक्ट नहीं करने वाले हैं। और स्क्रीनर में इसकी कोडिंग काफ़ी अच्छे से की गई है, तो आपको इसमें कोई टेंशन नहीं होगा कि कौन सा एक परसेंट गैप अप ओपन हो रहा है या एक परसेंट गैप डाउन। स्क्रीनर जो है अपने आप फिल्टर कर लेगा। अब हम लोग ये समझने की कोशिश करेंगे कि ये गैप अप और गैप डाउन होता क्यों है। देखिए, आप जो भी कंसेप्ट सीखें उसके पीछे का रीजन जरूर ढूंढें। अगर आपको एक अच्छा ट्रेडर बनना है तो अगर आपके पास रीजन है कि गैप अप और गैप डाउन क्यों ओपन हो रहा है, तो एज कंपेयर टू अदर्स जिनके पास ये रीजन नहीं है, आप उनसे बेटर ट्रेडिंग डिसीजन ले पाएंगे। तो आइए रीजंस देखते हैं। यहाँ पे आठ दस रीजन दिए हुए हैं, मैं कुछ एक्सप्लेन करूंगा, बाकी आप पढ़ लेना। पहला है अर्निंग रिपोर्ट्स। मान लीजिए क्वार्टरली रिजल्ट्स और कोई भी रिजल्ट्स वगैरह अगर आते हैं तो उससे जो है स्टॉक का प्राइस अफेक्ट करता है रिजल्ट के बेसिस पे। एफडीए अप्रूवल और डिसअप्रूवल, ये आपको फार्मा सेक्टर के स्टॉक में देखने को मिलेगा। अगर उन्हें अप्रूवल मिलता है तो वो स्टॉक पॉजिटिव बिहेव करता है, अगर डिसअप्रूवल मिलता है तो वो निगेटिव बिहेव करेगा। एक चीज जो इसमें मिसिंग है वो है ग्लोबल इंडाइसेस। अगर मान लीजिए रात में सारे ग्लोबल इंडाइसेस अगर डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट डाउन है तो अगले दिन हमारा मार्केट भी गैप डाउन खुलता है, तो ऑलमोस्ट सारे स्टॉक उस दिन गैप डाउन ही खुलेंगे, काफी कम स्टॉक होंगे जो गैप अप ओपन होंगे। तो वो भी एक रीजन है, उसे भी आपको पता होना चाहिए। Step number two, इसमें हम लोग ऐसे स्टॉक सेलेक्ट करने जा रहे हैं जिनका प्राइस ओपन बराबर लो है या ओपन बराबर हाई है। लास्ट वीडियो में मैंने आपको ये सिखाया था कि इस स्ट्रेटजी के बेसिस पे आपको किस तरह से ट्रेड करना है, मतलब open equal to low strategy या open equal to high strategy. अगर आप यूट्यूब पे भी सर्च करेंगे तो लगभग आपको 50 वीडियो मिलेंगे। अगर आपको स्ट्रेटजी का बुक पढ़ेंगे तो उसमें भी लगभग 70% बुक में आपको ये स्ट्रेटजी मिलेगी ही मिलेगी। अगर आप किसी से INTRADAY TRADING की ट्रेनिंग लेते हैं तो वहां पे आपको लगभग 70% ट्रेडर वहां भी सिखाएंगे। तो ये एक ऐसे स्टॉक होते हैं जहां पर सबसे ज्यादा मूवमेंट आपको देखने को मिलता है। और जैसा कि मैंने कहा, DAY TRADING में हमें सिर्फ और सिर्फ ऐसे स्टॉक ही चाहिए जो कि उस दिन एक्टिव हो, और यही रीजन है इसको सेलेक्ट करने का। तो हम लोग ऐसे स्टॉक सेलेक्ट करने जा रहे हैं जहां पे ओपन प्राइस बराबर हो लो प्राइस के या ओपन प्राइस बराबर हो हाई के। स्टेप नंबर 3, इसमें जो हम लोग स्टॉक सेलेक्ट करने जा रहे हैं वो है वॉल्यूम के बेसिस पे। मान लीजिए आज फ्राइडे है, वेडनेसडे को किसी स्टॉक का वॉल्यूम मान लीजिए 10 लाख था और थर्सडे को जो उसका वॉल्यूम है वो 20 लाख से ज्यादा हो गया है। इसे कहते हैं अनयूजुअल वॉल्यूम TRADING। अगर वॉल्यूम डबल हो रहा है तो उसमें मूवमेंट आने की चांसेस सबसे ज्यादा होते हैं और हम लोग वैसे स्टॉक ही सिलेक्ट करना चाहते हैं जहां पे मूवमेंट आए। तो इसे बुक के टर्म में कहा जाता है अनयूजुअल वॉल्यूम TRADING और यही रीजन है इसको सेलेक्ट करने का। स्टेप नंबर 4, इसमें जो हम लोग स्टॉक को जो सेलेक्ट करेंगे वो है ओपन इंटरेस्ट के बेसिस पे। इस स्टॉक को फाइंड करने के लिए जो लिंक है वो मैं TELEGRAM CHANNEL में डाल दूंगा, आप वहां से ले लीजिएगा। तो थोड़ा सा मैं इसे एक्सप्लेन कर देता हूं कि मैंने इस स्टेप को क्यों लिया है। मान लीजिए किसी भी स्टॉक में जो कल का जो ओपन इंटरेस्ट था 100 था, बट आज के दिन जो उसका ओपन इंटरेस्ट है वो 400 हो गया है। अगर परसेंटेज चेंज की बात करें तो लगभग 300% की चेंज आया है। तो ऐसे स्टॉक को हम लोग सेलेक्ट करेंगे। अब परसेंटेज चेंज क्यों आया ये समझिए। कल के दिन जो ओपन इंटरेस्ट था वो था 100 और आज हो गया 400, तो टोटल डिफरेंस कितना हुआ 300 का, मतलब 300 नए कॉन्ट्रैक्ट्स ऐड हुए हैं। कॉन्ट्रैक्ट्स ऐड होने का मतलब उस स्टॉक में पैसे आए हैं। और जैसा कि मैंने आपको पहले ही कहा, हमें सिर्फ और सिर्फ ऐसे स्टॉक ही चाहिए जिसमें पैसा आ रहा हो, और यही रीजन है हमें ओपन इंटरेस्ट की मदद लेनी पड़ी स्टॉक को सेलेक्ट करने। ये रहा हमारा स्क्रीनर जिससे हम लोग स्टॉक को सेलेक्ट करेंगे। जितने भी यहाँ पे कोड लिखे गए हैं मैंने आपको सारे थ्योरी में एक्सप्लेन किए हैं। तो चलिए देखते हैं आज के दिन टोटल कितने स्टॉक को इसने फिल्टर किया है। तो इसने टोटल 60 स्टॉक फिल्टर किया है आउट ऑफ 140। तो लगभग आपके पास सिर्फ और सिर्फ 50% ही स्टॉक थे ट्रेड करने के लिए। मतलब जैसा कि मैंने आपको थ्योरी में समझाया, सिर्फ और सिर्फ हमें एक्टिव स्टॉक में ही ट्रेड करना है। दूसरी चीज थी ओ आई स्प्राउट्स। तो चलिए ओ आई स्प्राउट्स देखते हैं। तो ये रहा ओ आई स्प्राउट्स। पीपीटी में मैंने लिखा है कि आप या तो उन स्टॉक को सेलेक्ट करें जिनका परसेंटेज चेंज 20% से ज़्यादा है या टॉप 10 का। तो मैं आपको यही सलाह दूंगा कि कोशिश करें टॉप 10 को सेलेक्ट करने के लिए, और जो उनका परसेंटेज ओपन इंटरेस्ट जो चेंज है वो 10% या 20% से ज़्यादा हो, उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली। तो आप टॉप 10 ही सेलेक्ट करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।